आज हम आ, क्लास ट्वेल्थ में <clears throat> क्लास ट्वेल्थ सब्जेक्ट मैथ्स आज हम लोग एक्सरसाइज 4.1 है, ठीक ना। इसमें दो पार्ट ऑलरेडी हो चुका है, एक होगा एक दो तीन क्वेश्चन नंबर, एक होगा चार, और आज होगा पार्ट थ्री जिसमें हम लोग चर्चा करेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच और छः पर, ठीक है। पाँच छः सात ध्यान से देखिएगा। और आज के वीडियो में, आज के क्लास में आप लोग का मुख्य रूप से चर्चाएँ जो होगी वो दो तीन फॉर्मूला पर ही है, ज़्यादा नहीं है। तीन फॉर्मूला क्या है, पहले उस फॉर्मूला को लिख कर एक बार थोड़ा रिव्यू कर देते हैं, क्योंकि इसी फॉर्मूले पे हम काम ही करेंगे, है ना। और आज का जो भी हमारा क्वेश्चन होगा वो शॉर्ट क्वेश्चन पूछेगा वहाँ पे, ठीक है, कंफर्म है, है ना। तो आइए देखते हैं हम लोग। देखिए तीन फॉर्मूला वो है कौन, तो सबसे पहले एक फॉर्मूला आप लोग पढ़े भी होंगे, सबका यूज है अभी जस्ट बताएँगे। Tan inverse x plus tan inverse y बराबर, आपने पढ़ा होगा tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई। इसका कंडीशन बताए होंगे, जब एक्स वाई का मान एक्स इंटू वाई का मान एक्स से क्या हो, कम हो, ठीक है। क्योंकि यदि इसका मान एक से ज्यादा होगा तो क्या होगा, वन में से ज्यादा जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा, और निगेटिव होने के कारण संभव नहीं होगा। तो ये वाला था। और एक फॉर्मूला इसका और बताए थे, pi plus tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई। ये कब बताए होंगे, जब एक्स वाई का मान एक से बड़ा होगा, एक से बड़ा हो जाएगा तब। तो ये दोनों फॉर्मूला का यूज होगा अभी जस्ट, है ना। दूसरा आपका जो फॉर्मूला यूज होगा वो देखो हम पहले ही लिख देते हैं, क्योंकि पढ़ाने का मेरा तरीका थोड़ा कुछ अलग है, क्लास रहे या यहाँ रहे दोनों में फर्क होता है, दोनों में सेम होता है, है ना। Two tan inverse x, two tan inverse x बराबर ये बताए थे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला सेक्शन में हम, tan inverse two x upon one minus x square. तो देखिए ये दो फॉर्मूला आपको क्वेश्चन नंबर चार में सहायता करेगा। कितना में, क्वेश्चन नंबर चार नहीं, क्वेश्चन नंबर पांच, सॉरी क्वेश्चन नंबर पांच में सहायता करेगा, ठीक है। छह सात तक यही फॉर्मूला आपको सहायता करेगा। और क्वेश्चन नंबर आठ में जब आ जाओगे तो तीसरा फॉर्मूला में यहाँ पे लिख रहे हैं क्या, तो sine inverse x plus sine inverse y, इसका बताए थे, सबका प्रूफ भी किए हैं, ये पहली बार फॉर्मूला आप लिखे नहीं है।
Sine inverse x plus sine inverse y बराबर sine inverse x under root one minus y square plus y under root one minus x square, ठीक है। इसी तरीका से cos inverse x plus cos inverse y, इसका भी फॉर्मूला हम बता चुके हैं। Cos inverse x y minus under root one minus x square into one minus y square. इतना फॉर्मूला को आज यूज होगा, सबसे ज्यादा यूज होगा आपका इस फॉर्मूले का। ये वाला फॉर्मूला जो पाई प्लस है, इसमें से मात्र एक क्वेश्चन है, इसमें पूछता है, ठीक है। ये फॉर्मूला तो बहुत मेजर है टू टेन इनवर्स एक्स का। तो इतना फॉर्मूला हम इसलिए लिख दिए क्योंकि हम लोग आज वर्कआउट करेंगे इसी फॉर्मूले पर। तो एक बार आप लोग अच्छा से लिख लीजिएगा, ऐसे लिखा हुआ ही होगा, आप लोग को याद भी होगा, या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि इस पर चर्चाएँ अभी जस्ट होगी, काफी देर होगी, ठीक है। तो याद भी होना चाहिए ये फॉर्मूला, है ना। आइए हम लोग अब बिना वक्त गवाए क्वेश्चन नंबर पांच चालू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच देखिएगा, पांच का पहला क्वेश्चन बहुत बार पूछा है, पांच का पहला अनगिनत पूछा है, मत पूछिए। कम, आ, कोई भी एग्जाम्स हो आपका, सेंटअप हो या हाफ हो, है ना। क्या है question? Tan inverse two upon eleven, tan inverse two upon eleven plus tan inverse seven by twenty four is equal to tan inverse one upon two, ये प्रूफ करना है, ठीक है। Tan inverse two upon eleven plus tan inverse seven upon twenty four is equal to tan inverse one by two लाना हमको है, है ना। क्या करेंगे आप गौर से देखें तो tan inverse x plus tan inverse y चल रहा है ना उस फॉर्म में। अच्छा, हमको चेक करने के लिए बताए थे कि उन दोनों को गुना कर दो, एक्स इंटू वाई को, देखो इसको गुना करते थे, चलो two upon eleven into seven upon twenty five, तो टू ट्वेल्व या ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर है ना, सॉरी ट्वेंटी फोर होगा, बारह दूनी चौबीस, तो सात बटा समथिंग, मतलब जो भी मान आएगा वो एक से कम आएगा, गारंटी है, ठीक है। तो पहला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, तो इसमें पहले हम लोग सॉल्यूशन में आते हैं। सॉल्यूशन में लिखेंगे बाई एल एच एस, ठीक है। एल एच एस क्या है लिखो, तो एल एच एस है टेन इनवर्स दो बटा ग्यारह प्लस टेन इनवर्स सात बटा चौबीस, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे, देखो एकदम सिस्टम से चलो, चूंकि tan inverse x plus tan inverse y बराबर क्या फॉर्मूला बताएं, tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई। ये कब होगा, जब इन दोनों के मल्टीप्लाई एक से कम होंगे तब है भी। आइए इस फॉर्मूला पे ढाल दीजिएगा, सिंपल प्रश्न है, क्वेश्चन पूछता है, ख्याल रखिएगा। Tan inverse x plus y, तो एक्स के जगह क्या रखेंगे, दो बटा ग्यारह प्लस सात बटा चौबीस अपॉन वन माइनस दो बटा ग्यारह into seven upon twenty four, ठीक है। इसको कैलकुलेशन करो, सिंपल है, कैलकुलेशन करने आता ही होगा, है ना। ग्यारह और चौबीस का एलसीएम कितना होगा, तो चलो ग्यारह इंटू चौबीस होगा, डन। तो ग्यारह डिवाइड करो, भिन्न का जोड़ घटाव है तो क्या बचेगा चौबीस, तो चौबीस गुना दो अड़तालीस प्लस चौबीस कैंसल, तो ग्यारह, ग्यारह गुना सात सतहत्तर अपॉन, नीचे भी तो आ रहा है ना, नीचे कुछ नहीं तो कितना एक, तो क्या एलसीएम आ गया इस बार ग्यारह इंटू चौबीस, तो एक को ग्यारह इंटू चौबीस से करोगे तो कितना आ जाएगा, तो ग्यारह इंटू चौबीस माइनस ये कैंसिल, तो सात दूनी चौदह। आप जरा सा गौर कीजिएगा, देखो ये सब कैलकुलेशन है, ये नीचे का सेक्शन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया हर वाला सेक्शन। तो tan inverse अड़तालीस प्लस सतहत्तर जोड़ो, तो जोड़ो तो आठ सात पंद्रह सात चार ग्यारह एक बारह, एक सौ पचास, सॉरी एक सौ पच्चीस अपॉन चौबीस गुना ग्यारह में चौदह घटाओ, तो देख लेना कैलकुलेशन करके दो सौ पचास आएगा। तो उसके बाद क्या करेंगे, देखो कट गया ना, तो कितना आ गया बोलो, ये सब कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन तो आता होगा ना। Tan inverse one by two, tan inverse one by two, तो is equal to कौन सा सेक्शन आ गया, आर एच एस, प्रूफ हो चुका, ठीक है। क्या किए, कुछ नहीं है, देखो ये हो गया एल एच एस में tan inverse x plus tan inverse y बराबर फॉर्मूला जो होता है वो लिख दिए। क्या होता है फॉर्मूला, तो tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई, तो एक्स प्लस वाई बटा one minus x into y, बाकी कैलकुलेशन था आ गया हमारा, ठीक है। तो इस टाइप से आपका एक क्वेश्चन पूछता है जो डायरेक्ट फॉर्मूला पर रहेगा, tan inverse x plus tan inverse y. आगे बात करें क्वेश्चन नंबर दो, तो देखो दो इसी तरह है, क्या है, tan inverse one by two plus tan inverse one by three बराबर लाना है tan inverse three by four five plus tan inverse one by four बराबर पाई बाई फोर। तो क्या करना होगा, तीन पार्ट है तो क्या दिक्कत है, एल एच एस वाले पार्ट को तोड़ेंगे, फिर मिडिल वाले पार्ट को तोड़ेंगे, और देखिएगा दोनों को तोड़ करके आ जाएगा tan inverse वन, और tan inverse one कितना पे होता है, पाई बाई फोर पर। ये डन है। चलो क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं हम लोग। तीन, tan inverse, tan inverse two a minus b upon b root three plus tan inverse two b minus a upon a root three बराबर लाना है पाई बाई थ्री। चलो देखते हैं, इसको बनाते हैं, क्या है, एकदम सेम चीज है, tan inverse x plus tan inverse y, formula क्या बताएं, ऊपर ही बताए हैं, आज पहले आए थे उसमें भी बताए थे, tan inverse x plus y, तो एक्स के जगह क्या लिखेंगे, टू ए माइनस बी बटा B root three plus B के जगह क्या रखेंगे बताइए, टू बी माइनस ए बटा ए रूट थ्री, तो tan inverse x plus y बटा one minus x into y, तो वन माइनस एक्स, तो वन माइनस एक्स, तो एक्स क्या है, तो टू ए माइनस बी बटा b root three into two b minus a बटा ए रूट थ्री। तो tan inverse x plus y बटा one minus x into y, same चीज कैलकुलेशन करो, इसको कैलकुलेशन करो, आराम से बनेगा, ठीक है। कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, तो ये देखिए कैलकुलेशन कीजिए इसका, तो एलसीएम हो जाएगा क्या, tan inverse a root three और बी रूट थ्री में कैलकुलेशन करोगे तो इसका एलसीएम हो जाएगा क्या, ए बी रूट थ्री दो बार है तो एक बार होगा, तो आ जाएगा root three a b, done, इसका एलसीएम। तो देखो क्या हो जाएगा, डिवाइड करो तो रूट बी रूट थ्री खत्म, तो बी रूट थ्री खत्म तो ए बचेगा, तो ए इंटू समथिंग, तो क्या आ गया a into two a minus b, ठीक है। इसमें डिवाइड दो तो ए रूट थ्री खत्म तो बी बचेगा, तो b into something plus b into two b minus a, ठीक है, अपॉन, ठीक ना। यहाँ देखो, तो यहाँ तो एलसीएम एकदम सेम होगा, वन इंटू समथिंग, क्या एलसीएम आ गया, तो एलसीएम आ गया रूट थ्री ए बी, तो रूट थ्री ए बी तो वन से करो तो वन हो जाएगा, मतलब सीधा हो जाएगा ऊपर में क्या, तो हो जाएगा root three a b minus सीधा इतना इंटू इतना क्या है, तो है two a minus b into into two b minus a, done. अब क्या करेंगे, कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है, ये नीचे का डिनोमिनेटर हर का टर्म समाप्त हुआ, अब कैलकुलेशन बस करो, ठीक ना। चलिए कैलकुलेशन करते हैं। तो a into two a, two a square, a into b a b, b into two b two b square, a into b a b upon यहाँ under root three a b minus, चलो देखो यहाँ ख्याल अच्छा से देखना, टू ए को इससे मल्टीप्लाई करो तो कितना हो जाएगा, चार a b minus two a square, इसको ऐसे किए डन, फिर इसको ऐसे करेंगे minus two b square, minus गुना माइनस प्लस, ठीक है। फिर एक स्टेप बढ़ते हैं हम लोग, तो क्या आ गया, तो tan इनवर्स क्या आया, देखो ऊपर two a square plus two b square minus a b minus a b कितना, तो minus two a b upon नीचे देखो क्या आया, तो under root three ए बी, यहाँ देखना चार ए बी और एक ए बी, कितना ए बी हो गया, पाँच ए बी, तो माइनस फाइव ए बी, कुछ कैलकुलेशन गड़बड़ा रहा है लगता है, माइनस गुना minus plus two A square plus two B square, ठीक है, है ना। कैलकुलेशन लगता है गड़बड़ हो रहा है कहीं। आ, पिछले क्वेश्चंस में थोड़ा सा देख लेना, कैलकुलेशन में गड़बड़ था। यहाँ पे अंश वाला का ठीक है, है ना, नीचे हर वाला का देखो तो क्या है, पहले इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हम लोग, है ना। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो सीधा क्या हो जाएगा, रूट थ्री इंटू, पिछले बार अलग अलग था तो रूट थ्री ए भी हुआ था, तो क्या हो जाएगा root three into root three three, three A B इसका एलसीएम हो जाएगा। देखना यहाँ पे थ्री ए बी, ठीक है, थ्री ए बी एलसीएम होगा तो three A B minus something, ठीक है ना। अब आइए क्या हुआ आगे, तो ए बी और ए बी समाप्त, अब रूट थ्री और ये थ्री है तो इसको भी क्या करेंगे, समाप्त करेंगे, तो कितना बचेगा, रूट थ्री बचेगा। कैसे, क्योंकि थ्री को लिखेंगे root three into root three, है ना, तो फिर रूट थ्री रूट थ्री समाप्त, तो something upon but, uh, something upon root three, तो ये रूट थ्री नीचे भागा ऊपर जाकर क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, तो ये वाला सेक्शन ऊपर चला गया। कैसे हुआ देख लेना, यहाँ पे एलसीएम कितना होगा, पिछले बार अलग अलग था ना, इस बार क्या है, गुना पहले कर देंगे तो गुना करेंगे तो root three into root three three, तो थ्री ए बी, है ना, यही चीज मिस पिछले बार मिस्टेक हुआ था। अब ये ए बी ए बी नीचे का हर का सेक्शन कट जाएगा, तो ये यहाँ पे तीन को लिख सकते हैं root three into root three, तो रूट थ्री एक खत्म, तो एक रूट थ्री बच जाएगा, तो ये डिवाइड ऊपर, ऊपर जाकर क्या हो गया, मल्टीप्लाई। उसके बाद कैलकुलेशन मेरा सब सही है, ठीक है, इंटू क्या है, रूट थ्री। चलो आगे बढ़ो, क्या आ गया, तो आ गया टेन इनवर्स, बोलो क्या आया, two A square plus two B square minus two A B upon, यहाँ देखो two A square plus two B square, तीन में से पाँच जाएगा कितना बचेगा, minus two, minus two A B. इधर देखो पहले से क्या है, रूट थ्री है, ये सेक्शन पार्ट और ये सेक्शन पार्ट क्या हो गया, कंप्लीट। तो फाइनली हमारे पास बचा टेन इनवर्स रूट थ्री। अब याद कीजिए प्रिंसिपल वैल्यू, टेन कितना पर रूट थ्री होता है, सिक्सटी पर, और सिक्सटी को क्या लिखते हैं, पाई बाई थ्री। देखना आर एच एस का टर्म जो हमें लाना था वो कितना लाना था, पाई बाई थ्री। तो कैलकुलेशन है, एक बार अच्छा से देख लेना, ठीक है। तो देखो ये हो गया एक दो तीन चार नंबर में क्या है, क्वेश्चन नंबर चार में, क्वेश्चन नंबर चार में देखो हम थोड़ा हिंट कर देते हैं, बना लोगे आप लोग कंफर्म। क्वेश्चन कह रहा है tan inverse one upon five plus tan inverse, sorry two upon five है, two upon five plus tan inverse one upon three plus tan inverse one upon twelve is equal to लाना है पाई बाई फोर, ठीक ना। क्या करेंगे, देखिए कुछ नहीं है सर, तीन तीन टर्म का तो फॉर्मूला नहीं पढ़े, अरे कोई समस्या नहीं है, पहले इस दोनों को तोड़ देंगे, तो इस दोनों को तोड़ेंगे कौन से फॉर्मूला पर, जस्ट अभी बनाए हैं tan inverse x plus tan inverse y, तो तोड़ोगे इस दोनों को तोड़ोगे तो क्या आएगा, तो आएगा tan inverse समथिंग, जो भी, जैसे tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई, जैसे तोड़ रहे हैं तो आ रहा है ना। अब प्लस पहले से क्या है ये वाला यहाँ लिख दो क्या है, तो tan इनवर्स एक बटा बारह। अब क्या करोगे, तो एक बार और चलेंगे tan inverse x plus tan inverse y, मतलब इसको दो स्टेप में तोड़ेंगे। फिर से देख लो, पहले इसको tan inverse x plus tan inverse y formula पर तोड़ेंगे तो हमारा रिजल्ट मिलेगा tan इनवर्स करके, और ऑलरेडी हमारे पास पहले से ही है क्या, tan inverse one upon twelve. फिर हम इसको तोड़ेंगे tan inverse x plus tan inverse y से, तो मेरा फाइनल एक रिजल्ट आएगा tan इनवर्स, और वो आएगा tan इनवर्स वन, और tan इनवर्स वन कितना पर होता है, पाई बाई फोर। तो तीन टर्म वाला भी पूछता है, तीन टर्म वाला हम फिर से देख लो, तीन बार बता रहे हैं। पहला दो टर्म को तोड़ोगे तो एक मिलेगा tan इनवर्स, फिर जो मिलेगा उसको तीसरे टर्म से तोड़ देना तो आ जाएगा, है ना। बाकी तो कैलकुलेशन वाला जो मैथ्स है वो हम देखते हुए जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर कितना था, चार। पांच देखो, पांच इधर कहाँ तक आता है, यहीं तक, ओफ, ठीक है। तो ये देख लो आप लोग, और स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। हम लोग क्वेश्चन नंबर अब देखते हैं पांच, पांच देख लेंगे तो छह हो जाएगा, पांच देख लेते हैं, फिर सेवन देख लेते हैं, है ना। उम्मीद है कि हो गया होगा। साथ साथ आप नोट्स बनाते जाइए, लिखते जाइए, ठीक है, क्योंकि उतना हम फास्ट चलते नहीं है, गति ठीक है। <clears throat> देखिए क्वेश्चन नंबर कितना बोले थे, पांच, पांच, two tan inverse one upon five plus tan inverse one upon four is equal to tan inverse thirty two upon forty three, ये लाना है। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है। अभी तक क्या पढ़ रहे थे, tan inverse x plus tan inverse y, क्या two tan inverse x plus y पढ़े थे? नहीं। तो सबसे पहले ये टू tan इनवर्स एक्स को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड मॉडल है। देखो टाइप चेंज हो रहा है, पिछले बार सिंपल था tan inverse x plus tan inverse y पर, और फिर एक क्वेश्चन आया था तीन टर्म वाला, वो भी देख लिए। अब क्या है, two tan inverse x plus something है, तो पहले क्या करो, टू tan इनवर्स एक्स को तोड़ दो। स्टार्टिंग में आए थे फॉर्मूला बताए थे ना। देखो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे, चूंकि Two tan inverse x is equal to formula होता है tan inverse two x upon one minus x square. Done. तो two tan inverse one y upon five को पहले तोड़ो, तो two tan inverse one upon five, इसी फॉर्मूला पर एकदम तोड़ना है, क्या हो जाएगा? तो tan inverse two x, तो two into one upon five upon one minus x square, तो एक बटा पाँच का स्क्वायर एक बटा पच्चीस, बस फॉर्मूला पे तोड़ रहे हैं, तो कितना आ गया बोलो? Tan inverse two upon five, एक अब माइनस एक बटा पच्चीस, एलसीएम वगैरह लेने आता होगा तो हो जाएगा चौबीस अपॉन पच्चीस, ठीक है। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू और ट्वेल्व, पाँच ऊपर चला जाएगा तो कितना आ गया? आ गया टाइन इनवर्स पाँच अपॉन बारह। कैलकुलेशन करना, तो देखो सबसे पहले हमने इसको तोड़ा किस फॉर्मूला पर, तो tan inverse two x upon one minus x square कितना आया? टाइन इनवर्स पाँच बटा बारह। नाउ नाउ अब क्वेश्चन आ जाओ, क्या है क्वेश्चन है two tan inverse one upon five, तो two tan inverse one upon five की जगह क्या लिखोगे बोलो? तो लिखेंगे हम लोग tan inverse पाँच बटा बारह प्लस, पहले से क्या है, तो पहले से है tan inverse एक बटा चार, है ना। अब देखो टूट जाएगा, पहले वाला फॉर्मूला क्या था फिर लिख देते हैं, आप एग्जाम में ऐसे ही बनाना, ठीक है। Tan inverse x plus tan inverse y, वही फॉर्मूला में चलेगा ना। क्या बताएँ हम, तो हमने बताया tan inverse x plus y upon one minus x y, तोड़ दो इस फॉर्मूला पर, तो क्या आ जाएगा tan inverse x, तो एक्स के जगह पाँच बटा बारह, देखो दोबारा बता रहे हैं कितना बार ये क्वेश्चन हो चुका, प्लस बाई बटा one minus x into y, x into y, calculation करो इसका, तो tan inverse बारह और चार का एलसीएम बारह, तो ऊपर बचेगा पाँच, चार तिया बारह, तीन, फिर बारह, देखो यहाँ पे बारह और चार नहीं है, बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस एलसीएम है, तो ऊपर क्या बचेगा अड़तालीस माइनस पाँच, तो बारह इकाई बारह, बारह चौके अड़तालीस, कितना आ गया, तो आ गया हमारे पास क्वेश्चन tan inverse पाँच तीन आठ, ये भाग ऊपर जाकर गुना गुना चार बटा, देखो आया ऊपर देखो कितना है आठ चौके बत्तीस और बटा तैतालीस, अब बराबर क्या आ गया आर. सिंपल है, कैलकुलेशन है, हम तो इतना कैलकुलेशन कर भी रहे हैं, करना भी नहीं चाहिए। फिर से देखो, पहले two tan inverse one upon five को तोड़े इस फॉर्मूला पर क्या होता है, tan inverse two x upon one, एकदम सेम क्वेश्चन एक है, इसी, इसी टाइप का आगे है। तो tan inverse two x बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर, हमारे पास कैलकुलेशन ही सब है, आ गया। तो हम इसके जगह ये लिखें तो अब tan inverse x plus tan inverse y बराबर tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई, उस पर तो कैलकुलेशन है, आ गया, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर छः भी एकदम सेम है, इसी टाइप का है, है ना, पाँच और छः हो गया। अब देखो एक क्वेश्चन होगा आपका सात, ठीक है, इसी का सात, ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए इसमें डबल स्टार कर दो। क्या है तो देखो क्वेश्चन है tan इनवर्स वन है ना plus tan inverse two plus tan inverse three is equal to pi, बराबर पाई लाना है, और बराबर टू इंटू जो भी है, पहले इसके इक्वल टू पाई लाना है, इसके इज इक्वल टू पाई लाना है, पहला स्टेप। तो देखो सर सिंपल है, बना लेंगे, हाँ बना लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। पहले आप देखो जरा सा आ, कि ये जो चल रहा है, आप देखिएगा tan inverse x plus tan inverse y पे मान लो हम तोड़ते हैं तो x इंटू वाई करो तो वन इंटू टू कितना होता है टू, और टू एक से कम कि एक से ज्यादा, एक से ज्यादा, तो एक से ज्यादा तो कौन सा फॉर्मूला यहाँ अप्लाई करेंगे, पाई प्लस, इसीलिए क्वेश्चन को डबल स्टार किए, ठीक है। तो हम लिखते हैं यहाँ पे आ, कि चूंकि tan inverse x plus tan inverse y बराबर एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है, pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y. कब था, जब एक्स वाई का मान एक से ज्यादा था। तो मान लो कि हम इस दोनों को तोड़ते हैं, इस सेक्शन को, है ना, तो तोड़ेंगे तो वन इंटू टू, या इस सेक्शन को भी पहले तोड़ते हैं तो टू इंटू थ्री सिक्स, एक से ज्यादा ही आ रहा है ईच एंड एवरी कंडीशंस। तो चलो हम इस दोनों सेक्शन को तोड़ते हैं। नाउ क्या, tan इनवर्स वन फिर से लिख लेते हैं, tan इनवर्स टू और प्लस क्या है tan इनवर्स थ्री। तो इस सेक्शन को हम तोड़ रहे हैं, इस सेक्शन वाले पार्ट को, तो तोड़ो तो वन इंटू टू टू, तो ये फॉर्मूला पे टूटेगा। क्या होता है फॉर्मूला बताओ, तो होता है pi plus tan inverse x plus y, तो एक प्लस एक प्लस दो, एक प्लस दो बटा one minus x y, one minus one into two two, x plus y बटा one minus x into y, तो one into two two plus पहले से क्या है, तो पहले से ही है tan इनवर्स थ्री, तो कितना आ गया, तो आ गया पाई प्लस दो एक तीन, और तीन बटा एक में से दो गया माइनस एक, तो माइनस तीन, तो क्या आ गया pi plus tan inverse minus three plus tan inverse three, ध्यान देना है ना, कितना सिंपल क्वेश्चन आ रहा है, एकदम एक लाइन में आंसर अब होगा। अब याद करो, फिर लिख देते हैं हम लोग, चूंकि tan inverse minus x का मान क्या होता है, तो माइनस tan inverse x, तो इसके जगह क्या लिखेंगे, तो इसके जगह लिखेंगे हम pi minus tan inverse three, और पहले से क्या है tan inverse थ्री। अब बताओ tan inverse थ्री और tan inverse थ्री कट गया, कितना आसान से बन गया पाई, है ना। एक बार फिर से देखो, ऐसे फिर दिक्कत होता, चूंकि हम देख रहे हैं x इंटू वाई जो है, x इंटू वाई एक से क्या है, ज्यादा है, तो पाई प्लस चलेगा formula, tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स इंटू वाई, ये तो पहले से था, तो दो एक तीन बटा माइनस एक माइनस तीन, और tan inverse minus x बराबर माइनस tan inverse x, है ना, तो माइनस ये कैंसिल हो गया, बच गया पाई। ये क्वेश्चन हो गया सेवन नंबर, ठीक है। अब इसी में देखना है एक स्टेप और होगा कि इतना बराबर इतना लाना है, और एक पाई जो है एक और के बराबर होगा, उसको हिंट खाली कर देते हैं। क्वेश्चन है आ, इसी को, इसी को इक्वल करना है बराबर में, ध्यान देना, two into two into tan inverse one plus tan inverse one upon two plus tan inverse one upon three. एक स्टेप इसमें और चलना है, तो बना सकते हो आप लोग। ये देखो इस फॉर्मूला पर नहीं बनेगा, वाई मान लो हम सपोज इसको तोड़ते हैं तो x इंटू वाई तो क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, एक से कम तो एक से कम तो पाई प्लस नहीं चलेगा, सिंपल चलेगा। तो सिंपल मेथड से बना करके और उसको आगे में कितना गुना कर दोगे टू से। देखना कि पहले इसको इसको तोड़ेंगे, फिर अगला को जो आएगा टर्म उसको इससे तोड़ेंगे, तो देखना tan inverse सॉरी वो देखना कि वो पाई बाई टू आ रहा होगा, और जब पाई बाई टू आ रहा होगा तो कट जाएगा तो हो जाएगा पाई। इसको कैलकुलेशन खुद करना, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। अब सर एट और नाइन थोड़ा डिफरेंट लग रहा है, नहीं है, आप एट को देखिए, एट को, एट हम हिंट कर रहे हैं ना, tan inverse, tan inverse two cos, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इंटू टू साइन इनवर्स एक अपॉन दो बराबर pi by four, pi by four. ये देखो बिना फॉर्मूला वगैरह बनेगा, प्रिंसिपल वैल्यू पर है, ऐसे बता चुके हैं। क्या करेंगे हम लोग, ध्यान देना, तो tan inverse two cos two into sine inverse one by two कितना पर होता है, साइन वन बाई टू कितना पर होता है, थर्टी पर, और थर्टी को क्या कहते हैं, पाई बाई सिक्स। डन।
तो two into pi by six कितना हो जाएगा, पाई बाई थ्री। देखो कितना आसान से आ गया, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। Two cos pi by three, तो कॉस साठ, पाई बाई थ्री मतलब साठ, कॉस साठ का मान एक बटा दो, तो दो गुना एक बटा दो कट गया, तो आ गया कितना, टेन इनवर्स, ये ऑब्जेक्टिव में पूछता है वन, कितना बच गया, पाई बाई फोर। ठीक है, फिर से देखो sine inverse one by two का प्रिंसिपल वैल्यू रखती है, डन। और फिर आगे हम गुना था तो टू इंटू थर्टी हो जाएगा सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी का मान वन बाई टू, और two into one by two one, और टेन इनवर्स वन का प्रिंसिपल वैल्यू कितना होता है, वन, सॉरी कितना होता है, पाई बाई फोर। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, इसका इससे लेना देना है भी नहीं। अब क्वेश्चन नंबर एक नाइन आ जाते हैं। नाइन क्या है, देखो नाइन को हम यहाँ हिंट कर रहे हैं, है ना, नाइन को यहाँ पर हम हिंट कर देते हैं, है कुछ नहीं question. Tan sine inverse three by five plus cot inverse three by two is equal to seventeen upon six लाना है। ठीक है, तो कुछ नहीं है, ये टेन है, मैंने बताया था कि ये टेन है तो अंदर का टर्म भी हमें क्या चाहिए, टेन इनवर्स। तो करना क्या होगा कि इस sine inverse three by five को बदलना होगा टेन इनवर्स में, और मैं ये बदलने के लिए बताया हूँ टेन इनवर्स में, तो बदल देना, तो देखना कि बदल करके आएगा थ्री बाई फोर प्लस, फिर इसको भी बदलना होगा टेन इनवर्स में, तो बदलना तो आएगा इसको टू बाई थ्री में। अब कहेगा सर बदलने नहीं आ रहा है, तो और आगे पहले से क्या है टेन, अब क्या करोगे tan inverse x plus tan inverse y बताए हैं तोड़ने के लिए, तो आगे में पहले से क्या लगा हुआ है टेन, तो tan inverse x plus tan inverse y को तोड़ोगे तो क्या आएगा, तो देख लेना तोड़ करके आएगा टेन इनवर्स सत्रह बटा छः। अब tan into tan inverse x क्या बताए थे, एक्स, सत्रह बटा छः आ जाएगा। समझ रहे हो ना, क्या करना है सुनो, पहले sine inverse three by five को टेन में तोड़ना है, कैसे तोड़ना है वो भी बता दें, सिंपल है। Sine inverse three by five को हम लोग लिखेंगे थीटा, तो साइन थीटा बराबर थ्री बाई फाइव, साइन से निकाल देंगे टेन, तो देखना तीन बटा चार आएगा। कॉट, कॉट इनवर्स एक्स का तो सीधा फॉर्मूला टेन में बताए थे, उलट दो तो टू अपॉन थ्री। अब देखो tan inverse x plus tan inverse y, इतना सारा क्वेश्चन हुआ, क्या होगा tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स वाई, तो देखना ये टर्म आएगा तोड़ के। फिर हमारा tan in tan tan inverse x का फॉर्मूला क्या बताए थे, एक्स, तो आ गया सेवनटीन अपॉन सिक्स, जो कि लाना है, क्वेश्चन ये भी पूछा हुआ है। ठीक है, तो अपने आप में क्वेश्चन नंबर पाँच जो है आपका ये कंप्लीट होता है। क्या था, एक बार फिर से हम रिपीट कर देते हैं पूरा सेक्शन में, क्वेश्चन नंबर पाँच में सीधा है पहला formula tan inverse x plus tan inverse y पर एक एक टर्म बता रहे हैं। दूसरा आपका आ रहा था कि तीन टर्म रहे तो कैसे बनाएं। तीसरा हमारा प्रॉब्लम आया टू टेन इनवर्स एक्स में रहे तो कैसे बनाएं। चौथा हमारा टर्म क्या आया, टर्म आया कि जब एक्स इंटू वाई का मान एक से ज्यादा रहे तो कैसे बनाएं। पांचवा टर्म क्या आया कि यदि आपका टेन दिया हुआ ही नहीं रहे तो बदलने के लिए बता दिए। तो इतना तो आपको एक क्वेश्चन में कंप्लीट किया गया है। तो आप इस क्वेश्चन को पूरे अच्छे से बना लीजिएगा। इसका स्क्रीनशॉट।
स्क्रीनशॉट लीजिए, हम लोग क्वेश्चन नंबर छः पर चर्चा भी करेंगे, है ना। ठीक है, हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर छः, ये था पांच। क्वेश्चन नंबर छः देखिएगा तो सिक्स का one, tan inverse x plus cot inverse y बराबर tan inverse x y plus one upon y minus x. ये काम करना है। हम क्या पढ़े अभी तक कि tan inverse x plus tan inverse y चाहिए, लेकिन ये है क्या, कॉट इनवर्स। अरे भैया अभी जस्ट बताए थे क्या कि चूंकि कॉट इनवर्स एक्स बराबर फॉर्मूला क्या होता है टेन में, बताओ। तो tan inverse one upon x. Sir कैसे होता है? अरे टेन का अपोजिट होता है, तो इसको टेन में बदल दो तो बाई एल एच एस। क्या हो गया क्वेश्चन? पहले से तो हमारे पास क्या है, टेन इनवर्स एक्स है, कॉट इनवर्स बाई को क्या लिखेंगे, tan inverse one upon y. जैसे कॉट इनवर्स एक्स को tan inverse one upon x लिखते हैं, उसी तरह कॉट इनवर्स बाई को क्या लिखेंगे, tan inverse one upon y. अब फॉर्मूला लगा दो ना, क्या फॉर्मूला पढ़े हैं tan inverse x plus tan inverse y का, तो tan inverse x plus y, तो एक्स प्लस बाई नहीं है, वन बटा बाई है, है ना, बाई के जगह बटा one minus x y, x y. ठीक है, अब कैलकुलेशन है तो कैलकुलेशन है तो तोड़ दो, क्या कैलकुलेशन होगा, तो टेन इनवर्स बाई और एक कैल्शियम बाई, तो ऊपर बचेगा x plus one, y y cancel, sorry sorry x y हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा एक्स बाई अपॉन क्या है बाई एलसीएम, तो क्या बचेगा बाई माइनस एक्स, कैंसिल ना, तो क्या आ गया फाइनली, चलिए तो फाइनली देखिए आप वहां पे, यहाँ भी आ गया x y plus one upon y minus x, जो कि आ गया आर एच एस। एक बार फिर से देखो अगेन सिंपल है, कॉट इनवर्स एक्स चूंकि होता है tan inverse one upon x, तो कॉट इनवर्स बाई को लिख दिया tan inverse one upon y. अब tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला क्या बताएं, tan inverse x plus y बटा वन माइनस एक्स बाई। बाकी कैलकुलेशन आप लोग देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः का पहला था, एकदम सेम क्वेश्चन नंबर छः का दूसरा है। कैसे, तो tan inverse x plus cot inverse one upon x है, तो cot inverse one upon x को क्या लिखेंगे, tan inverse one upon x उल्टा करके, फिर tan inverse x plus tan inverse y, calculation है, बन जाएगा। डन। तीन number tan inverse x plus tan inverse y है तो उसको तोड़ दीजिएगा। चार नंबर आइए, तो चार, इसका चार कह रहा है two cot inverse five plus cot inverse seven plus two cot inverse eight बराबर पाई बाई फोर। बहुत सिंपल है। पहले आप कॉट इनवर्स को टेन इनवर्स में चेंज करो, पहला काम इतना बताएं अभी जस्ट चेंज करने। तो पहले देखो क्या करेंगे, by L H S done. क्या है देखो टू कॉट इनवर्स है तो कॉट इनवर्स को क्या लिखेंगे बोलो जल्दी, टेन इनवर्स पाँच की टेन इनवर्स वन बटा पाँच, उल्टा हो जाएगा ना। यहाँ पे कॉट इनवर्स को टेन इनवर्स में क्या लिखेंगे, टेन इनवर्स सेवन की one upon seven, one upon seven. Two cot inverse one upon eight को क्या लिखेंगे, tan inverse one upon eight. ठीक है, अब ध्यान दो क्या है, अब जो है टू वाला कॉमन ले लो, ये सेक्शन और इस सेक्शन में कॉमन, इस सेक्शन में कॉमन, तो कॉमन क्या है टू, तो क्या बचेगा, तो बचेगा tan inverse one upon five plus tan inverse one upon eight. इसमें कॉमन नहीं था, इसको अलग लिखो, तो क्या लिखेंगे tan inverse one upon seven. अब कैसे बनाएंगे बताइए, अब सिंपल है, tan inverse x plus tan inverse y बताए हैं ना, तो tan inverse x plus tan inverse y उस पे बनाना, ठीक है, तो उस पे बनाओगे तो क्या हो जाएगा, देखो हम बता ही देते हैं, इस क्वेश्चन में हो सकता है फंस सकते हो तुम लोग। Tan inverse x plus tan inverse y, देखना यहाँ पे आगे बढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो टू tan इनवर्स क्या हो जाएगा एक्स प्लस वाई, तो एक्स क्या है तो one upon five plus one upon eight, ठीक है, बटा वन माइनस एक्स वाई, तो one upon five into one upon eight, ठीक है, प्लस क्या है तो प्लस है tan inverse one upon seven. यहाँ पे टर्म देखो थोड़ा लॉन्ग है लेकिन बन जाएगा, पैसेंस। तो टू tan इनवर्स पाँच और आठ का एलसीएम कितना होगा चालीस, तो कितना बचेगा आठ पचे चालीस, पाँच अठी चालीस। अब एलसीएम वगैरह नहीं आता है तो हम क्या कर सकते हैं, बारहवा में हो चालीस माइनस आठ पचे चालीस एक गया, मतलब कैंसिल एक होकर के प्लस क्या आ गया, तो प्लस आ गया tan inverse one upon seven, forty forty cancel हो गया, तो कितना आ गया टू tan इनवर्स आठ पाँच तेरह, चालीस में से एक गया उनचालीस, डन, प्लस प्लस क्या आ गया तो tan inverse one upon seven. क्या करेंगे अब, तेरह इकाई तेरह, तेरह तिया उनचालीस, तो कितना आ गया, तो आ गया two tan inverse one upon three plus tan inverse one upon seven. अब क्या tan inverse x plus tan inverse y दिख रहा है, नहीं। अब इसको तोड़ेंगे, इसको तो कैसे, तो चूंकि टू tan इनवर्स एक्स बराबर फॉर्मूला क्या बताएं, tan inverse two x upon one minus x square, तो तोड़ो इसको, तो two tan inverse one upon three बराबर क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा tan inverse two x, तो two into one by three, two by three बटा one minus x square, one upon nine. बाकी देखो कैलकुलेशन कर देना, चलो हम भी कर देते हैं, मुझे मालूम है कितना करोगे। तो नौ में से गया आठ बटा नौ, टू फोर जा एट, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री ऊपर चला जाएगा तो आ जाएगा tan inverse three upon four. ये आपने इस सेक्शन को तोड़ा, फिर यहाँ पे आ जाओ नौ, क्या आ जाएँगे, इसके जगह मान रख देंगे तो क्या हो जाएगा, tan inverse three upon four plus tan inverse one upon seven. अब हम नहीं करेंगे, अब आगे आप कीजिए, कैसे कीजिएगा बताइए। तो tan inverse x plus tan inverse y, इस फॉर्मूला पे तोड़ना, tan inverse एक आएगा, tan inverse x कितना, एक कितना होता है पाई बाई फोर। एक बार फिर से देख लो, सबसे पहले कॉट इनवर्स को tan inverse में, कॉट इनवर्स को tan inverse में, कॉट इनवर्स को tan inverse में उल्टा कर देना है, डन। अब इस दोनों में दो देख रहे हैं कॉमन है, फिर हमने tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगाया, फिर हमारा टू tan inverse something आया। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, रास्ता चेंज करके टू tan inverse x को tan inverse में लाएँगे, क्या फॉर्मूला है लगा दिए, आ गया। अब फिर हमने एक tan inverse x plus tan inverse y लगाएँगे, आगे मेरा काम आज बन जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कितना था, सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर एक सेवन देखो, सेवन दिख रहा होगा बड़ा लेकिन है बहुत छोटा। क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, सेवन। और ये क्वेश्चन दिख रहा है बड़ा है छोटा, इसलिए इसको पूछता है ऑब्जेक्टिव में है क्या क्वेश्चन, थोड़ा सा ध्यान से देखना, एक स्टेप का है, उतना लंबा कैलकुलेशन नहीं जाएँगे हम। Tan inverse A minus B upon one बटा A B plus tan inverse B minus C upon one plus B C plus tan inverse C minus A upon one plus A C. में भी यही क्वेश्चन होगा, हाँ यही है, is equal to zero लाना है। तो आपके दिमाग में चल रहा होगा, चलना भी चाहिए क्योंकि इतना दिन पढ़े हैं। Tan inverse x plus tan inverse y करके तोड़िएगा, फिर आएगा उसको इसे तोड़िएगा, बहुत लंबा कैलकुलेशन जाएगा, बचना है। आप गौर करें तो ये खुद ही एक फॉर्मूला है। कैसे, tan inverse x minus y बटा one plus x y, tan inverse x minus y बटा one plus x y, tan inverse x minus y बटा वन प्लस एक्स वाई। अरे दे देगा कहीं पर तुमको A square plus B square plus two A B, तो उसको हम लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो वही एकदम सेम उल्टा इस बार दे दिया है। तो ये खुद ही एक फॉर्मूला है, किसका, तो ये फॉर्मूला है tan inverse A minus tan inverse B का, है ना। ये फॉर्मूला इसका हो गया, डन। फिर देखो इसको हम क्या लिखेंगे, बोलो कितना सिंपल हो गया, tan inverse B minus tan inverse C. Done, ये इसका हो गया। इसको क्या लिखेंगे, तो tan inverse C minus tan inverse A, ये इसको लिख दिए। कितना सिंपल है। अब हमारा आंसर आ गया। इसको हमने लिखा tan inverse A minus tan inverse B, इसको हमने लिखा tan inverse B minus tan inverse C, इसको हमने लिखा tan inverse C minus tan inverse A. अब गौर करो कि इसके आगे ये tan inverse A प्लस में है तो एक माइनस मिल रहा होगा, प्लस बी वाला सी वाला। जब सभी पार्ट कैंसिल हो गए तो कितने आंसर आ गए, जीरो। देखने में लग रहा था क्वेश्चन नंबर सेवन ज़्यादा लॉन्ग है, लेकिन है नहीं। तो ये क्वेश्चन नंबर कितना हो गया, सेवन हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ पे चर्चा करेंगे। मिनट बताओ, फोर्टी वन है, हम्म, रोक देते हैं एक मिनट। तो देखिए हम ज़्यादा आज नहीं, क्वेश्चन नंबर एट छोड़ देते हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा तो आप लोग कुछ देखना भी है ना, बनाना भी है। और वर्क इसके अलावा आप लोग को भी, आप लोग वर्क आप लोग को हम बताए थे, आ, एक शायद याद होगा, हमने बताया था एक वर्क आपको, उसमें एक्सरसाइज, हाँ डेटा मैट्रिक्स का, मैट्रिक्स का चल रहा है रिवीजन क्लास, ठीक है। और उसमें से आप जा करके एक बार मैं बता देता हूँ, जो भी बच्चे जुड़े हैं, नहीं जुड़े हैं तो जुड़ ही जाइए हंड्रेड परसेंट ऐप से, क्योंकि उसमें आपका टेस्ट भी होगा और पीडीएफ भी दिया जा रहा है, डाउट भी दिखा जाएगा, सब कुछ होगा, ठीक है। उसमें लेफ्ट नहीं होना किसी को, नहीं तो समस्या कर देंगे आपको। क्या करना है कि आपको, हाँ, आपको मैट्रिक्स से क्वेश्चन भेजा गया, जो भी हम क्वेश्चन भेज रहे हैं वो अपने हाथ, अपने हाथ एकदम लिख करके भेज रहे हैं, और जो प्रश्न भेज रहे हैं वो hundred and ten percent exam में आएगा, गारंटी रखते हैं, ठीक है। तो आप लोग उस प्रश्न को बनाना है और कल होकर के उसको वहाँ पे चर्चा करेंगे। तो ऐप के माध्यम से आपका हो रहा है रिवीजन और लाइव टेस्ट हो रहा है और डाउट क्लास इधर आपका जा रहा है क्लियरेंस, है ना। तो आप लोग अच्छे से उस चीज़ को देख लीजिएगा, जो भी हम क्वेश्चंस भेजे होंगे। तो आप देखिएगा उसमें जब ऐप में जाइएगा तो एक होगा स्टडी मटेरियल करके होगा, सबसे लास्ट में होगा, हमें शायद उम्मीद है, सबसे लास्ट में जा करके जाइएगा तो स्टडी मटेरियल आएगा। स्टडी मटेरियल को जैसे ही आप ओके करेंगे तो तीन चीज़ें आ जाएगी। एक आ जाएगा आपका आ, शायद यूट्यूब वाला होगा सेक्शन, उसमें नहीं कुछ डाला गया है। एक होगा इमेज वाला और एक होगा डॉक्यूमेंट्स वाला, है ना। तो आपको एक इमेज और एक डॉक्यूमेंट्स, तो इमेज वाला में ओके कीजिएगा तो ओके कीजिएगा तो एक पेज अपलोड हुआ होगा, एक ही पेज अपलोड किए आज हम, है ना, एक पेज अपलोड हुआ होगा। तो उस पेज को खोल खोलिएगा तो आपको शायद सेवन या एट क्वेश्चंस उसमें मिलेंगे। उस क्वेश्चन को आपको बनाना है और कल मीन्स एक मई को हम लोग देखेंगे कि उसमें क्या-क्या आपने पूरा किया है। तो वो चीज़ भी आप लोग सिस्टम से लेके चलिए, तो रिवीजन हो जाएगा, उससे रिवीजन भी हमारा हो जाएगा। तो आपको मैथ्स अब जो है रिवीजन के लिए कम से कम मिनिमम आपको वन आवर देखना होगा, वन आवर से ज़्यादा ही लग जाएगा। और ये जो बताते जा रहे हैं इसमें भी आपको डेढ़ से दो घंटे लगेंगे, मतलब तीन घंटा हमारे तरफ से आपको डेली स्टडी है, ठीक है। आज के इतना ही, thank you, bye bye, take care.
Audio Jungle.